हेलो दोस्तों, Radhe Radhe, welcome back to my channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे यूनिट थर्ड को, ठीक है। यूनिट दो हम लोग कंप्लीट चुके हैं, यूनिट फर्स्ट और सेकंड कंप्लीट हो चुकी है, जिन्होंने नहीं देखा है वो जाके वीडियो देख लें। और थर्ड एंड फोर्थ आज कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। बारह बजे तक की वीडियो सारी सारी पड़ जाएंगी, दो वीडियो बचेंगी क्योंकि इसको और एक और मिला के दो वीडियो आपकी पूरी कंप्लीट हो जाएगी। फिर इसके बाद हम लोग ईजी नोट के जो क्वेश्चंस हैं उसको डिस्कस करेंगे, क्योंकि उस पर भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं मैंने देखे थे, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उस पर प्रैक्टिस वाली तरीके हो जाएगा क्योंकि उस पर आंसर्स बगल में नहीं दिए गए हैं, तो वो क्या है कि एमसीक्यू प्रैक्टिस में हो जाएंगे, ठीक है। और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस उस पर दिए गए हैं इजी नोट पे। चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं क्योंकि बहुत कम टाइम बचा है अब। देखिए पहला क्वेश्चन इस पर दिया गया है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा इक्कीस जून को। योग शिक्षा की विषय वस्तु में सम्मिलित है, क्या क्या सम्मिलित है? तो उपयोग सभी दो हो जाएगा, यम भी है, नियम भी है, आसन और प्राणायाम, प्रत्याहार और धारणा, ध्यान, समाधि, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है, व्यायाम के पश्चात शरीर को पुनः पूर्ति करने हेतु कौन सा पेय पदार्थ पीना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा नारियल पानी। सबसे कुशल प्रकार के व्यायाम में से एक है, तो क्या हो जाएगा? मध्यम गति से चलना। और तभी बोला था खाने के बाद चलिए आप, और सुबह सुबह भी बोला था टहलना चाहिए। और इसके बाद है योग का मूल हजारों वर्ष पूर्व में ही माना गया है, तो किसने माना? भारत हो जाएगा। तो योग का अर्थ है मानसिक उतार चढ़ाव पर नियंत्रण पाना, यह कथन किसका है? तो इसका आंसर हो जाएगा पतंजलि का है। फिर दिया गया है कठोपनिषद के अनुसार योग की परिभाषा है, और इसका आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शंस, इंद्रियों, मन और बुद्धि पर नियंत्रण, ठीक है। तो देखिए जिसको भी पीडीएफ चाहिए, अब देखिए टाइम कम बचा है, पीडीएफ आप लोग ले लीजिए प्रैक्टिस करने के लिए, तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं seven two seven five three five three nine और ये टू थ्री, ठीक है। बहुत ही कम रुपए में आपको मिल जाएगी और प्रैक्टिस करने के लिए सबसे बेस्ट रहती है पीडीएफ आपके पास होनी चाहिए, ठीक है, आप ले लीजिए उसको। चलिए आ, फिर इसके बाद दिया गया है इंद्रियों, मन और बुद्धि पर नियंत्रण करना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट दिया गया है संयुक्त राष्ट्रीय महासभा में ने 21 जून से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब घोषित किया था? तो कब करा था? दो हज़ार इकतीस सॉरी ग्यारह सितंबर दो हज़ार चौदह को करा था, ठीक है। फिर है निम्नलिखित में से कौन से ध्यान का सिद्ध प्रभाव नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा कोर्टिसोल को बढ़ाना। फिर है यौगिक क्रियाओं के पश्चात किया जाने वाला यंत्र है, तो क्या हो जाएगा? भावना यंत्र है। फिर है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में किस दिन यह कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाना चाहिए? तो कब कहा था? सत्ताईस सितंबर दो हज़ार चौदह को बोला था, तभी से ये मनाया जाता है। फिर इसके बाद दिया गया निम्न में से ध्यान के प्रकार हैं, तो कौन-कौन से हो जाएंगे? निर्गुण भी है और सगुण भी है। फिर है ध्यान के कितने साधन हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा नौ।
नेक्स्ट है, भारत में किस प्रधानमंत्री के आवेदन पर 21 जून को विश्व योग विश्व योग दिवस मनाया जाता है? तो किसके आवेदन पे है? तो ये तो आपको पता ही है, नरेंद्र मोदी जी के हैं। और फिर इसके बाद है, दैनिक क्रियाओं को करते हुए सदैव ईश्वर का ध्यान करना कौन सा योग कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा लय योग। ठीक है, इस पे बोला गया दैनिक क्रियाओं को करते हुए, जो डेली की क्रियाएं उनको करते हुए सदैव ईश्वर का ध्यान करना कौन सी, कौन सा योग कहलाता है? तो लय योग कहलाता है। नेक्स्ट दिया गया है क्वेश्चन और इसमें है योग शारीरिक शिक्षा एवं लेख से संबंधित होता है, क्योंकि योग से उपयुक्त सभी हो जाएंगे, तीनों आंसर इसके सही हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं, अब देखिए ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, ये वाला याद रखिएगा, जो रोज करेगा योग उसे नहीं होगा कोई रोग, या किसने कहा था? तो इसका आंसर हो जाएगा बाबा रामदेव ने कहा था। ठीक है, अब एक चीज़ और कि बाबा रामदेव जैसे भी हों, बट जब से ये आए हैं तब से थोड़ा सा योग और प्लस खान पीन की चीज़ें देखा होगा स्टार्टिंग में, अभी तो पूरा पता नहीं कहाँ किस पे हैं अभी, ठीक है, अपने में मगन है, क्योंकि इन्होंने अब क्या बिजनेस में आ गए ये, और बिजनेस के आने के बाद थोड़ा सा ये डाउन हो गया। पहले जब ये आए थे तो इनने बहुत अच्छा करा था, ठीक है, योग भी अच्छा खासा ऊपर हुआ था, ये सब योगा भी करते थे, ठीक, और उसके बाद खान पान का भी ठीक था और वो भी अच्छे थे। और इनके एक शिष्य थे, उन्होंने अच्छा काम करा था जड़ी बूटियों वाला, जड़ी बूटी के बारे में बताते थे, ठीक है, मुझे बालकृष्ण शायद वही थे, नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा, तो वही थे शायद, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, इस पे दिया गया है योग का प्रकार है, तो कौन सा प्रकार हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तो योग सभी हो जाएगा, मंत्र योग भी है, लय योग भी है, हठ हठ योग एवं से राजयोग है, ठीक है। फिर इसके बाद दिया गया श्री अरविंद का अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा केंद्र कहाँ स्थापित है? तो इसका आंसर हो जाएगा पुडुचेरी में है। फिर है बीस का योग क्या है? तो योग क्या है? धर्म और साधन है। किसने कहा है कि अपने मन की वृत्तियों पर नियंत्रण करने करना ही योग है? तो किसने कहा है? गुरु गोरखनाथ ने कहा है। फिर है योगासन करने का सर्वोत्तम समय कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रातःकाल। योगासन हेतु कौन सा स्थान उपयुक्त है, मतलब कि उपयुक्त होता है, सबसे अच्छा होता है, तो क्या हो जाएगा? समतल हो जाएगा। फिर है सूर्य नमस्कार की कितनी स्थितियां हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह हैं। योगासन का प्रारंभ किस आसन से किया जाना सर्वश्रेष्ठ माना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सूर्य नमस्कार। और फिर आराम की स्थिति में प्रत्येक शरीर के प्रत्येक अंग को ढीला छोड़कर चुपचाप लेटने वाले आसन का नाम है, तो इसका आंसर हो जाएगा श्वासन, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, इस पे दिया गया शरीर के सभी अंगों के व्यायाम की दृष्टि से कौन सा आसन सर्वश्रेष्ठ माना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सर्वांग सर्वांगासन। और फिर योग शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है, तो इसका आंसर हो जाएगा संस्कृत, ठीक है। एक ये वाला क्वेश्चन देखिए, छोटे छोटे जो क्वेश्चन है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि देखिए एक यहाँ पे शब्द क्या लिखा है, उत्पत्ति, ठीक। अब ऊपर ये देखिए अभी मैंने आ, मैं वैसे भी बोल रहा हूँ कि जितने भी टॉपिक छोटे-छोटे हैं ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। जैसे कि अब देखिए यहाँ पे शब्द आ गया उत्पत्ति, तो उत्पत्ति से जितने भी क्वेश्चन आपको मिले एक जगह आप नोट डाउन कर लीजिए, इससे कंफर्म है कि एक क्वेश्चन आपका पूछा ही जाएगा, ठीक है, सारे मतलब कि सारे पेपर के ही। तो ये आप उत्पत्ति वाला एक देखिए यही हो गया कि योग शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है, तो इसका आंसर हो जाएगा संस्कृत। ऐसे ही काफ़ी और भाई और भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। चलिए इस पर दिया गया है योग वह प्राचीन पथ है जो व्यक्ति को अंधेरे से प्रकाश में लाता है, या कथन किसका है, तो इसका आंसर हो जाएगा राधा कृष्णन का है। फिर इसके बाद दिया गया योग कर्मेशु कौशलम का वाक्य किस ग्रंथ में दिया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा भगवत गीता में दिया गया है, ठीक है। <coughs> ये वाला भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर इसके बाद है चित्त वृत्तियों का निरोध ही योग है, या परिभाषा किसकी है, तो ये परिभाषा किसकी है, पतंजलि की है। फिर इसके बाद है योग दर्शन के प्रवर्तक हैं कौन है, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, पतंजलि हैं। फिर योग का लक्ष्य नहीं होता है, क्या नहीं होता, भोजन की प्राप्ति नहीं होती है। फिर योग की कितनी अवस्थाएं होती हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा छः। हठ योग का महत्वपूर्ण अंग है तो कौन सा हो जाएगा, प्राणायाम हो जाएगा। भगवत गीता के किस अध्याय में राजयोग का वर्णन है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आठवें में। तो ये भी वाला भी क्वेश्चन आप देख लीजिएगा, भगवत गीता से भी क्वेश्चन काफ़ी बने हैं और काफ़ी क्वेश्चन हम लोगों ने करे भी हैं, ठीक है। तो इसका भी काफ़ी क्वेश्चन से पूछा, एक क्वेश्चन तो देखिए आएगा ही। फिर है सूर्य नमस्कार की कितनी स्थितियां हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह। फिर दिया गया है योगासन का प्रारंभ किस आसन से किया जाना चाहिए, की, किया जाना सर्वश्रेष्ठ माना जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सूर्य नमस्कार। फिर है आराम की स्थिति में शरीर के प्रत्येक अंग को ढीला छोड़कर चुपचाप लेटने वाला आसन है, तो इसका आंसर हो जाएगा श्वासन। अभी रिपीट हो गया ये। शरीर के सभी अंगों के व्यायाम की दृष्टि से कौन सा आसन सर्वश्रेष्ठ माना जाता है, तो क्या हो जाएगा, सर्वांगासन। फिर है योग की उत्पत्ति, देखिए अभी हो चुका है तो संस्कृत हो जाएगा इसका। योग वह प्राचीन पथ है जो अंधेर व्यक्ति को अंधेरे से प्रकाश में लाता है, यह कथन किसका है, तो इसका आंसर हो जाएगा राधा कृष्णन। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, तो इसको भी एक बार आप इसको नोट डाउन तो ना करिए बट याद रखिए, ठीक है। आ, क्या है दिया गया, योग वह प्राचीन पथ है जो व्यक्ति को अंधेरे से प्रकाश में लाता है, यह कथन अंधेरे से प्रकाश में लाता है, यह कथन किसका है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, ठीक है, राधा कृष्णन। अच्छा, अब इसको देखिए याद करने के लिए मैं बताता हूँ। लोग जाते हैं वृंदावन, ठीक है, वृंदावन जाएंगे तो रात में ट्रेन से पकड़ेंगे और सुबह वृंदावन पहुंच जाते हैं, ठीक है। वृंदावन में कौन है? राधा कृष्ण है, ठीक है। तो अब इसको ऐसे याद करिए, रात में पकड़ी तो अंधेरा से प्रकाश की ओर, ठीक है। रात में ट्रेन पकड़ेंगे तो क्या है, अंधेरा रहेगा, सुबह वहाँ पहुँच जाएंगे तो प्रकाश की ओर, तो कहाँ पहुँच जाएंगे? राधा कृष्ण वृंदावन पहुँच जाएंगे, ठीक। तो ऐसे करके याद कर लीजिए इसको, जल्दी से याद हो जाएगा मेरे ख्याल से। अब तो मैं भी नहीं भूलूंगा ये वाला क्वेश्चन भी, ठीक है। योग वह प्राचीन पथ है जो व्यक्ति अंधेरे से प्रकाश की ओर जाता है, प्रकाश में आता है। यह कथन किसका है? तो राधा कृष्ण का है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। योग कर्मेशु कौशलम यह वाक्य किस ग्रंथ से है? ये वाला भी कर रही है, भगवत गीता से है। नेक्स्ट दिया गया है चित्तवृत्तियों का निरोध ही योग है, यह परिभाषा किसकी है? पतंजलि की है। योग दर्शन के प्रवर्तक हैं, सेम क्वेश्चन पतंजलि हैं। रिपीट इतने सारे क्यों हुए हैं पता नहीं। योग का लक्ष्य नहीं है तो इसका आंसर क्या है? भोजन की प्राप्ति है। योग की कितनी अवस्थाएं होती हैं तो इसका आंसर हो जाएगा छः। हठ योग का महत्वपूर्ण अंग है तो इसका आंसर हो जाएगा प्राणायाम। भगवत गीता के किस अध्याय में राजयोग का वर्णन है तो इसका आंसर हो जाएगा आठवें में है। फिर है सांख्य योग में कितने तत्व हैं तो इसका आंसर हो जाएगा पच्चीस है। योग क्या है तो इसका आंसर हो जाएगा साधन है। यम का अर्थ है तो क्या होता है? नियंत्रण होता है। योग दर्शन के अनुसार मनुष्य के क्या प्रतिबंधित हैं तो क्या प्रतिबंधित है? असत्य है। योगासन से पूर्व की जाने वाली शुद्ध शुद्धि क्रियाओं की संख्या है तो इसका आंसर हो जाएगा छह है। सत्य को ग्रहण करने वाली बुद्धि को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ऋतंभरा प्रज्ञा, ठीक है। फिर इसके बाद निम्न में से कौन सी प्रवृत्ति आलस्य, प्रमाद तथा अवसाद के कारण है तो इसका आंसर हो जाएगा निद्रावृत्ति। फिर दिया गया है पतंजलि के अनुसार चित्तवृत्तियों के निरोध का उपाय है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए ऑप्शंस अभ्यास एवं वैराग्य। फिर है निम्न में से कौन सा चित्त विक्षेप नहीं है तो इसका आंसर हो जाएगा सजगता। फिर है पतंजलि के अनुसार चित्त स्थिरता के लिए बारम बार बारंबार को प्रयत्न किया जाता है, उसका नाम है तो इसका आंसर हो जाएगा अभ्यास। फिर देखिए एक और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि योग अनुशासनम शब्द का अर्थ है, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? परंपरागत योग है। दृष्टु का पर्यायवाची शब्द है तो इसका आंसर हो जाएगा पुरुष। पतंजलि योग के अनुसार वृत्तियों की संख्या है तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच है। नेक्स्ट आ जाते हैं क्वेश्चन, और इसमें दिया गया निम्न में से कौन सी वृत्ति भ्रम का पर्याय है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका विपर्य। और फिर चित्त सक्रिय होता है तो इसका आंसर पुरुष, पुरुष के प्रभाव से। फिर है निम्न में से कौन से उपनिषद के योग पंद्रह अंगों का उल्लेख है, तो इसका आंसर हो जाएगा तेजो बिंदु उपनिषद। फिर दिया गया है निम्न में से कौन से उपनिषद में चार प्रकार के योग मंत्र, लय, हठ एवं राजयोग की व्याख्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा योग तत्वोपनिषद। ठीक है, फिर योग शब्द निम्न में से कौन सी धातु से बना है, तो इसका आंसर हो जाएगा युज धातु से है। फिर है युज युजिर योगे का अर्थ निम्न में से कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा उपयोग सभी है, मिलना है, जोड़ है, संयुक्त होना भी है। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन भी अलग से लिख लीजिएगा, छोटे क्वेश्चन है बट आ सकता है ये भी। फिर दिया गया है योग शब्द निम्न में से कौन सी उत्पत्ति के अनुसार बना है, तो इसका आंसर हो जाएगा जोड़ या मेल धातु से बना है ये। फिर दिया गया है क्वेश्चन योग एवं समाधि शब्द का आ, समाधि शब्द को समानार्थक मानने का आधार है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन से योग सा समाधि के कारण उत्पन्न मानकर दोनों शब्दों का समानार्थक माना गया है। फिर है निम्न में से कौन सा योग शब्द का अर्थ है, तो ए हो जाएगा समाधि है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा योग का सामान्य अर्थ है, तो इसका आंसर हो जाएगा युजुर योगे है। फिर है योग का तकनीकी अर्थ निम्न में से कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। फिर है योग का सर्वाधिक प्राचीन अर्थ निम्न में से कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। फिर इसके बाद दिया गया है योग शब्द को उपाय के अर्थ में प्रयुक्त किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा महाभारत में। फिर है आत्म विशुद्धि के उपाय के रूप में योग शब्द का प्रयोग किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा गीता में। फिर है भगवत गीता में योग शब्द का प्रयोग हुआ है, तो कहाँ हुआ है, तकनीकी एवं सामान्य अर्थ में हुआ है। फिर है योग शब्द का एक अर्थ है, क्या अर्थ है, तो इसका आंसर हो जाएगा सन्नहन। ठीक है, नेक्स्ट है हठ योगा योगा अभ्यास के लिए निम्न में से कौन सा प्रयुक्त नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, जहां दुष्ट पुरुषों का निवास हो। फिर है योगाभ्यासी के लिए अपथ्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, तिल भी है, कुल्थी भी है, हींग भी है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। फिर है योगी के लिए पथ्य कारक नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा बेर। अलोम सॉरी अनुलोम विलोम शब्द का अर्थ है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन अनुकूल प्रतिकूल। फिर है हठ प्रदीप प्रदीपिका में सूत्र नेत्री के रूप में सूत्र की लंबाई है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक बालिस्त एक बिस्ता, ठीक है। फिर है हठ प्रदीपिका के अनुसार धौती कर्म हेतु धौती की लंबाई होनी चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह हाथ। फिर नेक्स्ट दिया गया निम्न में से कौन सा समाधि अवस्था का लक्षण नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक सेकेंड, हाँ कौन कौन सा नहीं है, तीन और चार नहीं है, तो कब्ज का नाश भी नहीं है और बवासीर से मुक्ति भी नहीं है। फिर है घेरंड संहिता के अनुसार धौती का भाग नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा जल धौती। फिर दिया गया है घेरंड संहिता के अनुसार नैति की लंबाई होनी चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा डेढ़ फुट, ठीक है। अब देखिए लंबाई वाले क्वेश्चंस भी यहाँ पे पूछे गए हैं, तो आप इस वाले जो चैप्टर है इससे आप लंबाई वाले क्वेश्चंस को अलग कर लीजिएगा, ठीक है। फिर देखिए फिर इसके बाद दिया गया निम्न में से कौन सा जोड़ा सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी, ठीक है। तो सारे जोड़े इसके सही हैं। फिर निम्न में से कौन सा पूर्ण प्रोटीन्स नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा मायोसिन, ठीक। फिर एक ग्राम से प्रोटीन्स से निम्न में से कितनी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है, तो चार कैलोरी हो जाएगी। फिर है पाचन के दौरान वसा अवशोषित तो होती है, तो उसका आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन वसीय अम्लों एवं ग्लूसोरॉल्स में विभक्त होकर, ठीक है। फिर दिया गया है निम्न में से कौन सा वसा का स्रोत नहीं है, तो इसकी आंसर हो जाएगा मूंग की दाल है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है, सबको पता है 21 जून को। फिर है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुरुआत किस देश से हुई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा भारत से, ठीक है। आप देखिए ये आपका शब्द आ गया है, तो इससे रिलेटेड आप 2023 में जितना भी कुछ हुआ है उसको भी एक बार देख लीजिएगा, हो सकता है कि आपसे क्वेश्चन इससे पूछा जाए, ठीक है। तो 2023 में जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस से, उसको भी एक नज़र मार लीजिएगा। फिर इसके बाद दिया गया है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुरुआत किस देश से हुई, भारत से हुई थी। 2022 में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आठवां। फिर है थायराइड ग्रंथि के लिए कौन सा आसन उत्तम है, तो इसका आंसर हो जाएगा सर्वांगासन। फिर है निम्न में से वेदों की कितनी संख्या हो है, तो चार हो जाएगी। वेदों को डैश भागों में बांटा गया है, कितने भागों में है, चार हो जाएगा। कहाँ चले गए भैया, हाँ हाँ, वेदों को कितने भागों में बांटा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा चार हो जाएगा। फिर है निम्न में से योग के कौन से आधार महत्वपूर्ण हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, नैतिक और सामाजिक। फिर है योग में किन किन शक्तियों का विकास आ, कर सकते हैं, तो इसका आंसर उपयुक्त सभी हो जाएगा। फिर दिया गया मन में अंगों को डैश वर्गों में बांटा गया है, कितने वर्गों में, तीन वर्ग हो जाएगा।
योग कितने प्रकार का होता है? तो आंसर हो जाएगा चार प्रकार का होता है। यम कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं। ये प्रकार वाले क्वेश्चन भी आप लोग देख लीजिएगा, इसको अलग से नोट डाउन करिएगा, पूरा एक पूरा एक नोट्स अलग से बना लीजिए आप लोग पार्ट्स वाले, ठीक है। पार्ट्स या प्रकार कुछ भी आप डाल के समझ जाएं, भाग, ठीक है, और प्रकार कुछ भी समझें, इनसे आपका भी क्वेश्चन से पूछा जाएगा, ये भी कंफर्म है, ठीक है। दो से तीन क्वेश्चन आपके हो सकते हैं इससे पूछे जाएं इस टॉपिक से खाली, कि ये प्रकार कितने प्रकार का है, कितने पार्ट्स हैं, कितने भाग हैं, ये सब पूछा जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद दिया गया है किस भाषा से योग शब्द की उत्पत्ति हुई है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? संस्कृत हो जाएगा। फिर है युज का डैश अर्थ है, तो इसका आंसर हो जाएगा उपयोग सभी, एक होना, जुड़ जुड़ना और मिल मिलना। फिर है प्राण कितने प्रकार के होते हैं, तो सी ऑप्शन हो जाएगा पाँच। प्रसिद्ध ग्रंथ योग सूत्र के रचयिता हैं कौन है? पतंजलि हैं। फिर है योगिक एनिमा के नाम से किस क्रिया को जाना जाता है, तो आंसर हो जाएगा बस्ती। फिर है योग नगरी के नाम से जाना जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऋषिकेश। फिर है अष्टांग योग का अंग नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा काम। फिर है पूरक का क्या अर्थ है, तो इसका आंसर है श्वास को अंदर लेना। पतंजलि सूत्र सॉरी योग सूत्र में कुल सूत्रों की संख्या है, तो आंसर हो जाएगा वन नाइन फाइव। क्लेश कितने प्रकार के होते हैं, तो आंसर हो जाएगा पांच प्रकार के। और प्राणायाम में कितनी गतिविधियां होती हैं, तो प्राणायाम में तीन गतिविधियां होती हैं। फिर इसके बाद है योग में किन किन तत्वों का ज्ञान मिलता है, तो सभी का मिलता है, प्रकृति का भी, पुरुष का भी और विवेक का भी, ठीक है। फिर दिया गया है महाभूत क्रिया कितने प्रकार के होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा पांच प्रकार के होते हैं। सूर्य नमस्कार में कितने चरण होते हैं, तो सूर्य नमस्कार में बारह चरण होते हैं। फिर दिया गया है हठ योग में अंगों की संख्या कितनी होती है, तो छः होती है। आधुनिक योग की शुरुआत में शुरुआत डैश में हुई थी, कब हुई थी, तो 1893 में हुई थी। ध्यान कितने प्रकार का होता है, ध्यान दो प्रकार का होता है। दो बार के भोजन में कितने समय का अंतर होना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा छः घंटों का अंतर होना चाहिए। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस विश्व में कितने देशों में मनाया था, तो कितने देशों में, 58 में हो जाएगा। योग का जन्मदाता कौन है, तो योग का जन्मदाता भारत है। भारतीय दार्शनिक परंपरा के डैश भाग हैं, तो कितने भाग हैं, दो भाग हैं। फिर है निम्न में से नास्तिक दर्शन है, तो इसका आंसर हो जाएगा सभी, ठीक है। बौद्ध दर्शन भी है, चार भाग भी है और जैन भी है।
फिर इसके बाद मन के अंग को कितने भागों में बांटा गया है? तो देखिए तीन भागों में बांटा गया है। गीता में भक्ति का मार्ग किसको बताया गया है? तो प्रयोग सभी को बताया गया है, कर्म को भी, भक्ति को भी और ज्ञान को भी। फिर है सांख्य में कितने तत्वों का समावेश है? तो इसका आंसर हो जाएगा पच्चीस का। ठीक है, तो ये देखिए हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। फिर इसके बाद हम लोग अब जो नेक्स्ट देखेंगे वीडियो और उस पर हम लोग ये वाले क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो एक बार मैं फिर से आपको बता दूं, जिसको भी पीडीएफ चाहिए वो मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है। बहुत ही मिनिमम प्राइस में है और अब तो लास्ट टाइम बचा है, आप लोग ले लीजिए, क्योंकि देखिए जिसके पास नहीं है, जो इसके पास नहीं मिल रही वो आप ले सकते हैं। अब देखिए मेरे पास जो अवेलेबल है वो goldseries है, ठीक है, goldseries के सीरीज़ के बाद फिर पवन सीरीज़ है, ये दोनों सीरीज़ मेरे पास अवेलेबल है। बाकी इजी नोट मैक्सिमम लोगों के पास है, अगर जिसको चाहिए तो इजी नोट के भी मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है, बहुत ही मिनिमम प्राइस में है, आप लोग ले लेंगे तो प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।